Hello students, welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A B S C six semester की बुक है जो हमारी real and complex analysis, उसके चैप्टर फर्स्ट के एक्सरसाइज 1.1 का लेक्चर सेकंड देखेंगे। तो देखो, पहले हमने ये वाला कंसेप्ट कर लिया था, आज हम स्टार्टिंग यहाँ से करेंगे, इसका बेसिक कंप्लीट करेंगे आज हम। ओके, देखो क्या है इस थ्योरम के अंदर कि if the function u one u two u n are of the form, हमारे फंक्शन दे रखे हैं u one u two up to so on u n तक, जो कि इस तरीके से बोले हैं इन्होंने कि जो you one function है ना वो सिर्फ एक्स वन का फंक्शन है, you one function है एफ ऑफ एक्स वन, मतलब देखो फंक्शन ऑफ सिर्फ और सिर्फ एक्स वन का, you to मेरा फंक्शन है एक्स वन एक्स टू का, you three मेरा फंक्शन होगा x one x two x three का, यू एन फंक्शन होगा मेरा x one x two x three up to so on x n तक का। ठीक है, मतलब इन्होंने इस तरीके से फंक्शन हमें दे दिए। फिर इन्होंने बोला है कि then तो मुझे ये प्रूव करके दिखाओ कि curl u one u two up to so on u n upon curl x one x two up to so on x n किसके इक्वल होगा, curl u upon curl x one, curl u two upon curl x two up to so on curl u n upon curl x n. ये हमें करना है प्रूफ, ये हमें गिवन है, ये you one इसका है फंक्शन, you to इसका है, यू एन इसका फंक्शन है। ठीक है, अब मुझे अगर ये निकालना है, अ, जैसे मेरा ये होता था curl u one upon u two upon curl x one upon x two, अगर सिर्फ ये होता था तो हम क्या करते थे, curl u one upon curl x one, curl u two q one upon curl x two, curl u two upon x one, curl u two upon x two. अगर यही चीज़ एन तक है तो ये हमारी किस तरीके से ओपन होगी, ऐसे ओपन होगी, curl, uh, u one upon curl x one, curl u one upon curl x two, curl u upon curl x three up to one, curl u one upon curl x n. लेकिन सिर्फ और सिर्फ इन्होंने ये क्यों लिखा, ये क्यों नहीं लिखे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अगर you one मेरा सिर्फ और सिर्फ एक्स वन का फंक्शन है, x two x three up to so on x n के रिस्पेक्ट में, तो सारे डेरिवेटिव क्या हो जाएंगे हमारे ज़ीरो, तो सिर्फ और सिर्फ हमारा एक ही डेरिवेटिव आएगा, राइट। सिमिलर ये नेक्स्ट फंक्शन मेरा दो तक है एक्स वन और एक्स टू का, तो इसमें हमारे क्या होंगे, सिर्फ एक्स वन एक्स टू वाली टर्म्स आएंगी, बाकी सारी क्या हो जाएंगी ज़ीरो, राइट। तो इस वजह से हमने ये लिखा और बाकी सारी टर्म थर्ड में तीन तक लिखेंगे, बाकी टर्म्स ज़ीरो। अगर अब हम एन एथ पे आए, एन एथ पे, तो यू हमारा एन तक का फंक्शन है, तो ये सारी की सारी टर्म्स आएंगे, इसमें कोई भी ज़ीरो नहीं होगा। इसमें क्या आएगा हमारा curl u n upon curl x one, curl u upon curl x two, curl u n upon curl x three up to one curl u n upon curl x n. अब अगर मैं इसका डिटरमिनेंट निकालूँ तो ये मेरा क्या बन रहा है एक तरीके से, देखो लोअर ट्रायंगुलर बन रही है हमारी, राइट। हमारी मैट्रिक्स होती है अपर ट्रायंगुलर, लोअर ट्रायंगुलर, इस टाइप से। अब ये मैट्रिक्स, अ, डिटर्मिनेंट मेरा किस टाइप से है, ये मेरा है लोअर ट्रायंगुलर, ठीक है। तो लोअर ट्रायंगुलर का डिटर्मिनेंट क्या होता है, डायगोनल के प्रोडक्ट, सारे के सारे डायगोनल के प्रोडक्ट। डायगोनल क्या होंगे, curl u one upon curl x one, curl u two upon curl x two, curl u three upon curl x three up to one, curl u n upon curl x n. तो हमारा ये आ गया और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था। इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है ये, एक एग्जाम्पल में बस यूज़ होगा यही। ओके, तो ये आप इस तरीके से कर लेंगे। अब है हमारा next chain rule for Jacobian.
चेन रूल हमने एडवांस कैलकुलस की जो बुक होती थी ना उसके अंदर पढ़ा था। जैसे इसमें क्या होगा, जैसे मेरा जो you we function है ना वो किसका होगा, एक्स वाई का, और फर्दर एक्स वाई फंक्शन मेरा होगा आर और एस का। और ये बोलेंगे कि यू का आर के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो और वी के, वी का आर के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो, अ, और यू का एस के मतलब यू का आर और एस के रिस्पेक्ट में, वी का भी आर और एस के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो, तो देखो कर्ल यू का अगर मैं आर के रिस्पेक्ट में करूँगी तो कैसे होगा मेरा, देखो you we मेरे किस चीज़ के फंक्शन है ये बिल्कुल ध्यान रखना। You we मेरा एक्स का और वाई का फंक्शन, यू मेरा एक्स का वाई का फंक्शन है, वी भी मेरा एक्स और वाई का फंक्शन है। एक्स वाई फर्दर किस चीज़ के फंक्शन है, आर और एस के, ये आर और एस के, आर और एस के, ये हम इस तरीके से करते थे। अब मुझे यू का आर के रिस्पेक्ट में अगर डेरिवेटिव निकालना है, curl u upon curl r चाहिए मुझे, तो मैं क्या करूँगी, कर्ल यू का पहले एक्स के रिस्पेक्ट में और एक्स का आर के रिस्पेक्ट में, क्योंकि you x x Y के फंक, यू तो एक्स और वाई का फंक्शन है, फिर फर्दर एक्स वाई फंक्शन है आर और एस के। तो अगर मुझे curl u upon curl r निकालना तो क्या निकालना पड़ेगा, curl u upon curl x then curl x upon curl r, curl u upon curl x into curl x upon curl r plus curl u upon curl y into curl y upon curl r, right. अब सिमिलर अगर मुझे एस के रिस्पेक्ट में निकालना है curl u upon curl x तो क्या हो जाएगा, अ-, अगर मुझे एस के रिस्पेक्ट में निकालना है तो ये होगा curl u upon curl x into curl x upon curl s, curl u upon curl x into curl x upon curl s plus curl u upon curl y into curl y upon curl x. तो इस तरीके से हम लगाते थे चेन रूल। हमारा एडवांस कैलकुलस की बुक में बहुत ज़्यादा किया हमने ये, वहाँ पे याद है तो सही है, वरना ये इस तरीके से करते थे, ठीक है। अब मुझे ये बोल दें कि वी का आर के रिस्पेक्ट में निकालो और वी का एस के रिस्पेक्ट में निकालो। अगर आर के रिस्पेक्ट में बोल दिया, मान लो मेरे मुझे बोल दिया curl v upon curl r निकालना है, तो कैसे निकलेगा, curl v upon curl x into curl x upon कर, curl v upon curl x into curl x upon curl r, right, plus curl v upon curl y into curl, uh, y upon curl r. अगर ये बोल दे कि curl v upon curl s निकालो तो कैसे निकालेंगे, curl v upon curl x into curl x upon curl s plus curl v upon curl y into curl y upon curl x. ये होता था हमारा एडवांस कैलकुलस में हमारा, अ, चेन रूल। यही हम अभी जो नेक्स्ट थ्योरम टाइप लगा लो उसमें हम यूज़ करेंगे। देखो क्या है हमारा chain rule for Jacobians. If u v are the function of two independent variable x and y, ठीक है, you we मेरे किस चीज़ के फंक्शन है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक्स और वाई के, which are themselves function of two independent variable r and s. देखो बोल दिया ना कि you we function है मेरे एक्स वाई के और एक्स वाई फर्दर फंक्शन है आर और एस के, ठीक है। तो मुझे ये प्रूव करके दिखाना है कि curl u v upon curl r s equal to curl u v upon curl x y into curl x y upon curl r s, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, अभी देखेंगे किस तरीके से करना, बिल्कुल ईजी है।
कि बोल रखा है कि U V are the function of X Y and X Y are the function of R S. अगर ये बोलते हैं जैसे you we x Y का फंक्शन, फिर एक्स वाई आर एस का फंक्शन है और हमें निकालना है you we का आर एस के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव्स, तो उस, उस टाइप के फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे डेरिवेटिव्स में कंपोजिट फंक्शन पहले भी पढ़ा हुआ है कि जैसे you we x Y का function, X Y R S का फंक्शन है, तो you we R S के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, composite function, that is U V are the composite function of R S. ठीक, अब मुझे क्या है कि इन दोनों की प्रोडक्ट है ना, इसके इक्वल क्या करनी है, प्रूव करनी है। ठीक है, तो हम एक तरीके से मुझे क्या क्या चाहिएगा इसके अंदर सोच के देखें तो इस यही हमारा क्या है, curl u upon curl R चाहिएगा, curl u upon curl S चाहिएगा, curl v upon curl R चाहिएगा और curl v upon curl S, right. तो हम ये निकाल लेंगे सारी की सारी वैल्यू। क्या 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 निकालूंगी मैं, curl u upon curl R निकालूंगी, क्योंकि अगर इसको सोल्व करूँ ना मैं तो ये आएगा curl u upon curl R, curl u upon curl S, curl v upon curl R, curl v upon curl S. तो मैं ये सारी चीज़ें ऑलरेडी निकाल के रख रही हूँ। Curl u upon curl R निकालूंगी मैं, मैं निकालूंगी curl u upon curl S, curl v upon curl R निकालेंगे हम, curl v upon curl S निकालेंगे। ठीक, अभी हमने ये भी देख लिया अ, कि अभी मैंने सिखाई है आपको कि कर्ल you का अगर आर के रिस्पेक्ट में करना है, you we x Y के function, X Y R S का फंक्शन है, तो अगर हम यू का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या आएगा, कर्ल you upon, देखो यू मेरा फंक्शन था एक्स वाई का, एक्स वाई फंक्शन थे आर एस के, इस तरीके से अगर यू का आर के रिस्पेक्ट में निकालना तो curl u upon curl x into curl x upon curl R ऐसे plus curl v upon curl y into curl y upon curl R. ठीक है, सिमिलर अगर एस के रिस्पेक्ट में निकालना curl u upon curl x into curl x upon curl x plus curl u upon curl y into curl y upon curl S. Similar ये वी के लिए हो जाएगा, we x Y का फंक्शन, फिर X Y further R S के, तो सिमिलर बिल्कुल यू की जगह वी आ जाएगा यहाँ पे, curl v upon curl x into curl x upon curl R plus curl v upon curl y into curl y upon curl R, curl v upon curl x into curl x upon curl S plus curl v upon curl y into curl y upon curl S. ठीक है, अब मैंने ये निकाल लिए। अब हम क्या करेंगे, ये चीज़ तो हम लेके चलेंगे यहाँ पे, ठीक है, और मतलब इनके प्रोडक्ट लेके चलेंगे और फिर देखेंगे तो आंसर ऑटोमेटिकली ये बन जाएगा, तो हमारा प्रूफ हो जाएगा। ठीक है, तो हम।